ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मीन राशी वालू अब 2 सितंबर से 8 सितंबर यानिक इन 7 दिनों में इतना पैसा आएगा कि आप संभाल नहीं पाओगे जद उस्तो मलक्षमी के असरवाद से इन 7 दिनों में बन रहे सुब लाब योग जज केसरी योग महलक्षमी योग और दो राज योग के साथ आपकी किस्मत अब इन 7 दिन दो इसके आप आगरे दोस्तों आज किसमत और चमकने वाली हैं जिसके आप हक्दार है जान दोस्तों आज की इसी वीडियो आपको दो सितंबर से आठ सितंबर यानि की इन साथ दिनों के आपकी राशी के महाराशिफल के बारे में बताने वाले हैं कि इन साथ दिनों में जो की आपके लिए सुब योगों का निर्मान हो रहा है उन सुभ योगों के निर्मार से आपकी राशी वालों के ओपर किस प्रिकार सुभ और किस प्रिकार असुभ पिरभाव पड़ेगा और साथ इसाथ ग्रेन अक्षत्रों के इसाब से आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनिस और वैपार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण और शटीक जानकरी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं इसलिए वीडियो आपके लिए बहुत महत्पपूर्ण है, शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें, क्योंकि इस वीडियो में आपको दो सितंबर से आठ सितंबर याने किन साथ दिनों के आपके राशी के शंपूर्ण शटीक राशी पल के बारे में बताने वाले हैं जब दोस्तों वीडियो का अगे शुरू करें, सबसे पिड़ आप से रिक्वेस्ट करते हैं, मालक्षमी के सच्चे वक्त इस वीडियो को एक लाइक भी करें, कमेंट स्बोक्स में जै मालक्षमी में से लिखें, जिससे मालक्षमी का असिरवाद आपको सिते प्राप्त हो स समस्या को सुल्जाने में शक्सम रहेंगे, आर्थिक पक्ष पहले से अधिक मजबूत इस्तिती में रहेगा, परिवार के लोगों की छोटी मोटी जरूरतों का ध्यान रखना आपको खुशी प्रदान करेगा, पुराने मित्रों से भी मुलाकात हो सकती है, पुरानी गल्त इन नीतियों पर विचार विमर्श करेंगे, स्वैम को उत्तम इस्तिती में पाएंगे और सफलता भी आपको हासिन होगी, घर के नवीनी करण तथा शाज सज्जा संबंदी कोई रूप देखा भी बनेगी, शातिसात धर्मिक तथा आध्यात्मिक गति विद्यों में आपक रुजहन रहेगा, किसी जरुतमंद की मदद करने से आपको आत्मिक खुसी भी प्राप्त होगी, किसी सुबचिंतक का आशिरवाद वे सुबकामनाएं आपके लिए वर्दान साबित होंगी, दोस्तों सातिसात यह समय आप किसी रुक हुए काम को पूर्ण रूप से संपन करने में सफल रहेंगे, बहतर करने के लिए आप कुछ शकारत्मक बदलाव लाने पर विचार करेंगे, आपके विनर्म श्वभाव की वजए से समाज वे संबंदियों में उच्छित इस्तान बना रहेगा, आपकी योग्गिता वे छमता लोगों के सामने आने से उनके दि परिवार के साथ हास परियास तथा मनोरण्यन संबंदी कारों में व्यतीत होगा, दोस्तो साथि साथ यह समय दोड़ धूप की अधिक्ता तो रहेगी, परन्तु कारों की सफलता आपकी ठकान को दूर भी कर देगी, समय की चाल अब आपके पक्ष में हैं, अनुबवी का आपको साथ मिलेगा, साथ साथ कभी कभी किसी काम में मनो अनुकूल परिणाम ना मिलने से आपको ऐस हैजता महसूस होगी, परन्तु जल्द ही समाधान भी प्रात्थ होगा, व्यर्थ के कामों में आप समय नश्ट ना करें, तता खर्चे भी बजट के अनुसारी करें, तो अच्छा रहेगा, आर्थिक मामलों में काफी सूज बूज कर वैसोच विचार विमर्स करके आप निर्ण एलें, किसी प्रकार का विश्वास गहत या धोका हो सकता है, अपना कोई भी प्लान किसी के समक्ष सरवाजनिक आप ना करें, तथा अपनी महत्वपून को बहुत अधिक समाल कर रखें, किसी नजदी की व्यक्ति से अचानक ही किसी मुद्दे पर वाद विवाद उत्पन हो सकता है, शान्ति पून ढंग से आप मामला सुल जाएं, अपनी गतिविदियों तथा योजनाओं के बारे में किसी से आप चर्चा ना करें, उन्हें ग या ऐस सुब समचार आपको मिल सकता है, खर्चों की अधिक्ता पर अंकुस लगा कर रखना आवश्चक है, शाति साथ अपने रिष्टेदारों के साथ संबंद खराब होने की आशंका है, इसलिए क्रोधी स्वबाब पर आप नियंतर रखें, शाति साथ अध्यनरत विद् उस्तिती लग रही है, शंतान की परेशानियों में आपका शयोग सर्वोत्तम रहेगा, दोस्तो बात अगर आपकी लव लाइफ की करें, तो यह समय पती पतनी के बीच आपसी समंजस मधुर रहेगा, पुराने मित्र से मुलाकात, परसन नता देगी, तथा पुराने याद भी ताजी होंगी, घर का वातावरन खुसनुमा बना रहेगा, जीवन साती के साथ भी संबंद मधुर ता पूर रहेगे, अध्यादिक वेश्टता के बावजूद भी घर परिवार पर शमय देना परिवारिक संबंदों को और अधिक मजबूत करेगा, तथा घर का को शांती पूर्ण तथा अनुसासित बना कर रखेगा, किसी मांगलिक कारे संबंदी योजना भी बन सकती है, दोस्तो प्रेम जीवन के दरश्टी कौन से यह समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है, इस समय का आप हवस्य ही लाब उठाएं, दोस्तो बात अगर आपके वैवसाय और केरियर की करें, तो यह समय आप अपने करेच्छेत्र में, अपनी कतिविद्यों में और अधिक सुधार लाने का प्रेतन करेंगे, परन्तु डील करते समय बहुत अधिक चोकन्ना रहने की आपको आवश रकता है, थोड़ी सी असावधानी या फ राज किये काम पूर्ण होंगे, कहीं से रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसा भी आपको वापस मिल सकता है, वैवसाय में बहुत अधिक कार्रे तथा किसी नई जिम्मेदारी की अधिक्ता रहेगी, घर परिवार की उल्यनों से ध्यान हटा कर अपने वैवसाय नोकरी पर आप अधिक ध्यान दें, नोकरी पेसा व्यक्ती अपने लक्षे को पूर्ण करने में समर्थ रहेंगे, साथिसाथ इस्थान परिवर्तन संबंदी समाचार भी आपको प्राप्त हो सकता है, साथिसाथ वैवसाय संबंदी नई-नई बातों की जानकरी आपको प्राप्त ह इससे आत्म विश्वास बढ़ेगा, ओफिस के काम से किसी टूर पर भी आपको जाना पड़ सकता है, साथ ही बॉनस या तरक्की के भी योग बने हुए हैं, अपने संपर्क सूत्रों के दाइरे को और अधिक विश्थरित करना आपके लिए फायदेवन्द साबित होगा, स इसलिए थोड़ा साफधान रहें, शातिसात कारे छेत्र में मरम्मत वे रंग रोगन संबंदिक कार्यों की भी योज ना बनेगी, युवा वर्ग को अपने केरियर संबंदी कोई महत्पपोन सूच ना मिल सकती है, जिससे उनको बहुती खुसी प्राप्त होगी, कमीशन सं स्वास्थ की करें, तो यह समय ब्लड प्रेशर तथा डायवेटेज की परिशानी से संबंदित लोग अपना ध्यान अवश्य रखें, तनाव को अपने उपर हावी ना होने दें, मौसमी बुखार भी रह सकता है, अपनी दिन्चरिया को आप शेय मित रखें, बदलते मौस के नकारात्मक प्रभाब काशर आपके स्वास्थ पर भी पढ़ सकता है, इसलिए आप आयरुवेदिक चीजों का अधिक से अधिक शेवन करें, संतुलित आहार लें, और शादिसात योग और प्रणयाम का शहरा लें, आपके स्वास्थ के लिए अच्छा रहेगा